महंत भवानिगीरी महाराज की 24 वी बरसी शनिवार को मनाई गई रायकोलोनी रोड इससित भवानिगीरी मठ में बरसी महासव पर कई धार में कारिक्रमों कायुजन किया गया खुशालगीरी महाराज और नाराणपूरी महाराज की निश्रा में महाराज भवानिगीरी की आरती के बाद समाधी पूजन किया गया वही दोपहर में लंगर कायुजन कर भक्तों में प्रसाद का वित्रण किया गया बरसी महाथसों में बड़ी संख्या मिश्रा धालो बस्तित रहे बारनपूरी महाराज ने कहा कि सद्गुरु के शानेदे में आलोकिक शुक्ष की प्राप्ति और इश्वरी शंद्रे की अनुबती होती है उन्होंने कहा कि दुनिया में गुरु के मुकावला कोई नहीं है संत मात्माओं की हस्ती और शक्ती का अंदाजा नहीं डगाया जा सकता गुरु रुहानिक हजाना लेना चाहते हैं जिसे प्राप्त करने के बाद दुनिया की दौरत प्राप्त करने के इच्छा समाप्त हो जाती है कारकम को समद्द करते हुए गंगागिरी मेट के महंत खुशारगिरी माहराज ने कहा कि गुरु महान जीवन का सचा निर्माता है वो अपनी बुद्धी को सलसे सेश्य के चारी तरका निर्मान करता है यह गुरु की महिमा ही है कि वो अपने गुरु से भी आगे बढ़ कर अपने शेश्य को महान बनाता है कारकम को समद्द करते हुए अन्यवक्ताओ ने भी गुरु की महिमा का बखान किया और गुरु वर संत महात्मा द्वारा दिखाए गए मार्क पर चल कर समाज का कल्डार करने की बात कही आज माराज भॉणी गिर्दी की तोश्री वर्ष्ट पुन्य तिखी है और इस पुन्य तिखी पे बारमेर सहर के और बारमेर के छेत्र के सभी संत मात्मा और भगत पाविक सभी आइकटे होके माराज की शमादी के उपर परसाद भोग लगवा के पूजा अर्चना करके देश में खुशाली देश में सांती देश में किसी परकार की कोई व्यादी आपदा प्रिला कष्ट वगेरा नहीं आवे ऐसी सुब कामनाओं के साथ माराज की वसी पर भोग लगा के सबी ने माराज से मन्नक के मांगी के ही माराज हमारे जीवन में इसी परकार की व्यादी ने आवे ही माराज हमारे इस सहर के अंदर इस देश के अंदर कोई संकट नहीं आवे इस संकट को आप का सकते हो आप महन ब्रह्म ज्यानी मार्तमा थे इसलिए इस वर्षी के वपर सभी पदार हुए छेतर के सभी संता बगता और मैंता का बार में शेहर के रायकोलाने सेत मठ में सनिवार को भाणिगरी माराज की 24 पुनिदिथी के आउसर पर आईजित कारिकम में महनत भाणिगरी धर्मा ट्रस्ट के ट्रस्टी चमंद सोनी ठाकुर सिंदी चत्रबूज दैनी देव सुथार मिवाराम और जगदी सुथार समित बार जी सेत में शुर्दार मोज़ुद रहे का रकम की कड़ी में दौपैर में लंगर काय जन कर भक्तों को पर्षाद लितित की गई वहेरातर ही में जागर काय जन किया गया जिसमें घायक खलाकार और संधों की और से भजनों की पस्तित्या दी गई